आप फरमाइए रहीम साहब,
अरे फरमाना कहेगा बिल्किस भाई, अपनी तो हुलिया बैरंग हो गई है। क्या छोकरी तैयार की है तुमने।
मामले की बात कीजिए।
मामला कहेगा? दो हजार तुमको पहला दिया था, दो हजार ये पकड़ो, बाकी का छह हजार बाद में।
आय हाय सरकार, खाक डाली इन दो हजार रुपयों पर। इस दस बरस में भिंडी बारह आने से साढ़े सात रुपए किलो हो गई है और मेरे चांद जैसे सुल्ताने के दाम वही के वही। दस हजार में तो उसके नाखून ना उतरे, नथ की तो बात दूर रही।
ये तुम धांधली कर रही हो बिल्किस भाई, जुल्म कर रही हो।
आप कहें तो वो दो हजार भी वापस कर दूं। सुल्ताना आप पचास हजार के हो गई है।
अरे पचास नहीं तू लाख ले लेना, मगर ये दो हजार तो पकड़। अरे पकड़ना, एक मरतबा ये छोकरी को बंबई पहुंचने दे, फिर देख ये छोकरी नोट छापने की मशीन बन जाएगी। <laughs>
मैं रहीम के हाथों बिक गई।
शेख साहब पुलिस।
मगर इससे पहले कि नीलाम की बोली लगती, पुलिस की धाड़ पड़ गई। एकदम भगदड़ मच गई। रहीम मुझे पीछे की सीढ़ियों से लेकर भागा और मैं अपनी कहानी से निकलकर आपकी कहानी में आ गई। अब तो आपको सवाल का जवाब मिल गया होगा।
ओ दाऊद भाई, ओह नमस्ते भाभी जी।
नमस्ते।
<laughs> अरे भाभी जी, ये चद्दर क्यों तान ली?
पांड्या भाई, दरअसल हमने सोचा कि चादर के इधर बेडरूम और चादर के उधर ड्राइंग रूम, खोली को एक बेडरूम हॉल का फ्लैट बना लिया।
हाँ? हाँ? <laughs> बहुत अच्छा जोक मारती हैं आप भी। इसी बात पे एक गर्मा गर्म चाय की प्याली हो जाए। हैं? <laughs> अरे पार्टनर,
आइए पांड्या जी आइए।
इधर से गुजर रहा था तो ख्याल आया क्यों नहीं पार्टनर से मिलता हुआ। चलो दाऊद भाई, अपना वो पार्टनरशिप वाला बात भूला तो नहीं ना? नहीं, ड्यूटी पे। अच्छा, उस दिन हम तुमको बोला था ना रहीम दादा वाला बात, उसी बात पे एक आइडिया फिट हो गया। उस रात एक छोकरी था उसके साथ। ओ, वो छोकरी जादू का टोपी पहन लिया और गायब। ओ भाभी जी, <laughs> भाभी जी, अगर छोकरी मिल जाए ना तो दाऊद भाई का दिन फिर जाएगा। और दाऊद भाई एक बात याद रखो, अपन इस स्टोरी का सवा पांच लाख रुपया से कम नहीं लेंगे। अरे दाऊद, पांड्या, सलीम, जावेद, कल्याण जी, आनंद जी, लक्ष्मीकांत, प्यारेलाल।
पांड्या जी पांड्या जी, इस वक्त मैं जल्दी में हूँ, दफ्तर जाना है।
हाँ? हाँ?
फिर कभी बैठेंगे फुर्सत में, कहानी डिस्कस करेंगे। हाँ अच्छा, जय हिंद।
हाँ हाँ, तो हम भी चलता है ड्यूटी पे।
नहीं सुल्ताना नहीं, तू अभी उधर नहीं रह सकती, तेरे को इधर आना ही पड़ेगा।
तुम क्या लाट साहब हो कि जब चाहो छोड़ाओ और जब चाहो बुला लो? दाऊद तुम्हारा नौकर है क्या?
ए, ज्यादा होशियारी नहीं मांगता समझा? मेरा नाम रहीम शेख है, बकवास बंद। ये जो थोबड़ा है ना, सोजा डालूंगा, याद रखना। नहीं आएगी, इसके बाप का राज है। चल बे, गिलास बना।
सुनो रहीम शेख, दाऊद एक शरीफ आदमी है, हमारे बुरे वक्त में काम आया था। मेरा एकदम यहाँ आना अच्छा लगेगा क्या? लोग पूछेंगे कि बीवी कहाँ चली गई, तो वो बेचारा क्या जवाब देगा? हाँ,
ए, इधर तेरा किधर उसके साथ कोई चक्कर तो फिट नहीं हो गया है?
सचमुच की बीवी ना सही, लेकिन दुनिया के सामने दाऊद की बीवी जरूर हूं। मैं वापस जाकर उनका घर गंदा नहीं कर सकती। रहीम शेख, दाऊद ने तुम्हारी सुल्ताना को हाथ नहीं लगाया, तुम भी उसकी इज्जत को हाथ मत लगाना।
उसकी इज्जत गई तेल लेने, मेरे धंधे का क्या होगा?
तो क्या उसके एहसान का बदला उसे? रहीम शेख, एक Tawaif से बीवी बनी, आखिर एक बीवी से Tawaif बनने के लिए कुछ तो मोहलत दोगे?
क्या मतलब क्या है तेरा?
मतलब ये कि दो चार दिन में कोई बहाना बनाकर खुद ही आ जाऊंगी कि उस पर कोई आंच ना आए, और बगैर किसी हंगामे के तुम्हारी सुल्ताना तुम्हारे पास आ जाएगी।
चलो ठीक है, मान लेता हूं, मगर एक बात याद रखना, मेरे साथ कोई चालाकी करने की कोशिश की तो मेरा नाम रहीम शेख है।
अच्छा चलती हूँ,
अरे सुन, <laughs> एक बात तो है, ये बुरके में तू बहुत माल दिख रही है।
इस बुरके को भी हाथ मत लगाना, इसमें दाऊद की आबरू छुपा कर लाई हूं मैं।
अरे चले आबरू वाली।
और सुन, जब तक मैं यहाँ खुद नहीं आती मुझे बुलाने मत आना, मैं अपने आप ही आ जाऊंगी।
हाँ। हाँ। अच्छा सुन, वो दाऊद है ना, उसको बोलना रहीम शेख ने उसको सलाम बोले ला। हाँ? अरे वाह, ऐसा करके गई तो साला आदमी इज्जत वाला मालूम पड़ता है। <laughs>
रहीम शेख, औरत का जिस्म पाकर भी औरत होने का एहसास उसी चार दीवारी में ही हुआ। पहली बार जाना कि चूड़ी भरी कलाइयों का मतलब सुहाग होता है। पहली बार जाना कि सुबह घर से निकले मर्द के लौटते कदमों की आहट सुनने की कोशिश को इंतजार कहते हैं। पहली बार जाना कि बीवी कहलाने से ही औरत के जिस्म में रूह पड़ती है।
बीवी तो नहीं थी मैं, लेकिन बीवी पने के भरम ने ही इस Tawaif के बेजान जिस्म में चंद धड़कनें फूंक दी। रहीम, अब मैं रंडी नहीं रही, औरत बन चुकी हूँ। मुझे औरत ही रहने दे।
साली, चार दिन वो दाऊद के साथ क्या निकाल के आई है, तेरा भेजा फिर गया है। अपने आप को सचमुच उसकी बीवी समझने लगी है। ए महमूद, जाफर, यहाँ।
खुदा वंदे करीम, या रब्बुल आलमीन, या अल्लाह परवरदिगार, तुझे बीबी फातिमा की कसम, मुझे Tawaif बनने से बचा ले। गफूरुल रहीम, मुझे बचा ले।
आमीन।
कौन हो तुम? कायनात, तुम यहाँ क्यों आई?
तुमको लेने आई हूँ।
नहीं कायनात नहीं, तुम यहाँ से चली जाओ, ये लोग बहुत जालिम हैं। लिल्ला चली जाओ।
नहीं सुल्ताना, तुम्हारी जगह ये नहीं, दाऊद का घर है।
दाऊद का घर?
सुल्ताना, उन्होंने तुमसे कहा हो या ना कहा हो, लेकिन वो तुमसे मोहब्बत करते हैं। मैं एक औरत हूँ, मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि तुम दोनों एक दूसरे को चाहते हो और एक दूसरे के लिए बने हो।
नहीं कायनात, अब कुछ नहीं हो सकता। खुदा के लिए तुम यहाँ से चली जाओ। बस दाऊद से सिर्फ इतना कह देना कि उन्होंने बहुत देर कर दी।
मेरी तो समझ में कुछ नहीं आ रहा, मैं क्या करूं?
मैं तुम्हें बताती हूँ क्या करो। मेरे प्यार के सदके तुम सुल्ताना को घर ले आओ। हाँ दाऊद, सच बात तो यह है कि मुझे कई और दाऊद मिल जाएंगे, लेकिन सुल्ताना, उसे कोई दूसरा दाऊद नहीं मिलेगा।
नहीं कायनात, मैं तुमसे इतनी बड़ी कीमत नहीं मांग सकता।
जिंदगी जिन दामों मिले सस्ती है। दाऊद, तुम जाओ और अपनी जिंदगी को वापस ले आओ।
यही तो पता नहीं कायनात कि जिंदगी कौन है।
अपने आप से झूठ मत बोलो दाऊद, तुम अच्छी तरह जानते हो कि इस वक्त तुम्हारी जिंदगी रहीम दादा के अड्डे पर Tawaif बनाई जा रही है। कमाल है, जब वो Tawaif थी तब तो तुमने उसे घर पे रखा, और अब जब वो औरत बन गई तो उसे फिर से Tawaif बन जाने के लिए तुमने चले जाने दिया।
Tawaif? कौन Tawaif?
अरे बोलना, कौन Tawaif?
सुल्ताना।
सुल्ताना? Tawaif?
<laughs> सुना भाई लोग, ये पिद्दी का शोरबा क्या जोक मार रहा है? ये रहीम शेख के होते हुए इधर से सुल्ताना को ले, क्यों बे, तू इसको लेके जाएगा?
हाँ।
हाँ? अबे अपने मोहल्ले में तो मिलिट्री घुस के नहीं आ सकती और तू साला इसको घुस के लेके जाएगा? हाँ? लेके जाएगा? तू होता कौन है इसकी हिमायती करने वाला?
मैं इसका शौहर हूं।
अबे और शौहर के बच्चे तवायफों के भड़वे होते हैं, उनके शौहर नहीं हुआ करते।
ये Tawaif नहीं, मेरी बीवी है।
बीवी है? कौन से रिश्ते से, कौन से नाते से?
इंसानियत के नाते से, मोहब्बत के रिश्ते से।
तो किधर है निकाहनामा, किधर है काजी का कागज? क्या रे, क्या बोला तू? तू इसके वास्ते खून बहाएगा? इसको इधर से लेके जाएगा? किधर लेके जाएगा? तेरे शरीफ लोग की दुनिया में? पहले लोग से पूछ के आया कि मैं कोठे की नाचने वाली को अपनी बीवी बना के ला रहा हूं। अबे ये तेरे शराफत के ठेकेदार, ये समाज वाले हम लोग से भी ज्यादा जालिम होते हैं। दो दिन में तेरे और इसके मुंह में थूक कर ठोकर मार के बाहर निकाल देंगे।
कैसे निकाल देंगे? देख तू कौन बाहर निकालता है।
कौन है ये बुढ़िया?
मैं दाऊद की माँ हूँ, सुल्ताना मेरी बहू है।
बहू?
रहीम शेख देखो, समाज वाले इज्जत की डोली लेकर सुल्ताना को वापस ले जाने के लिए।
हाँ हाँ, हम सब सुल्ताना को ले जाने आए हैं।
देखिए
ये क्या हो रहा है यहाँ? ये क्या हंगामा है? दाऊद बेटे क्या हुआ? ये खून कैसे? अरे सुल्ताना कहाँ है?
वो रही।
ओ, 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 क्या है क्या है?
हम सुल्ताना को लेने आए हैं।
बाप का माल है क्या? उसको ले जाना तो दो लाख रुपया चाहिए, है पास में?
मियाँ हम शरीफ लोग हैं ना, बेटियां बेचते ना खरीदते हैं।
ओ शरीफ, ये देखा है?
ये चाकू बंद करके रख लो अपनी जेब में, मैं अकेला नहीं हूँ, चाल के सारे लोग आए हैं सुल्ताना को ले जाने के लिए। और जब शरीफ लोग मरने मारने पर तैयार हो जाते हैं तो आसमान भी कांप जाता है, और तुम जैसे गुंडों को कब्रिस्तान की जमीन भी पनाह नहीं देती। और आप लोग हुलिया से तो शरीफ घराने के मालूम होते हैं, लेकिन अपनी बीवियों से, अपनी बहू बेटों से छुपकर इस पाप की नगरी में आते हैं मजबूर लड़कियों का सौदा करने के लिए, उनका नीलाम होता हुआ देखने के लिए। शर्म की बात है अगर इसी महफिल में रहीम शेख जैसा दादा आपकी बेटी, आपकी बहन, आपकी बहू को जबरदस्ती ले आए और आपकी नजरों के सामने उसके जिस्म का सौदा करे तो क्या करेंगे आप लोग? हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहेंगे तमाशाई की तरह, या हाथ में जाम लिए उसका नीलाम होता देखेंगे?
हाथ में जाम नहीं होएगा सेठ, हथकड़ी होएगा, हथकड़ी होएगा। हवलदार लो, इनको ले जाओ, अब इनका मुजरा वहां होएगा जेल में। ले जा चले।
अरे पार्टनर, आज अपना स्टोरी कंप्लीट हो गया। कितना दिन हो गया साला स्टोरी का क्लाइमैक्स ढूंढता था, आज हैप्पी एंडिंग हो गया। Happy ending? ये सब खून क्या है? ये सब सैड सीन क्या? अरे ये सुल्ताना भाभी को क्या हुआ है?
आंखें खोलो सुल्ताना, देखो कौन कौन तुम्हें लेने आए हैं।
सुल्ताना, हम हम सब लोग तुम्हें घर ले जाने आए हैं।
हाँ हाँ, हम सब घर ले जाने आए हैं।